नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि भाई सभी अच्छे होंगे, दुरुस्त होंगे और तैयारी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी आप सभी की। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि एक प्रैक्टिस सेट की सीरीज चलाई जा रही थी और इसमें हम भाई कुछ previous years question की चर्चा कर रहे हैं। जो भी क्वेश्चन आपके अभी रिसेंटली एग्जाम में आए थे जीडी के, हम उन्हीं की चर्चा कर रहे हैं ताकि आपको पता लगे कि भाई क्या लेवल एग्जाम का पूछा जाता है। और हमारी भाई पूरी कोशिश है कि आपके कम से कम maths में भाई 20 में से 20 नंबर तो आने ही चाहिए। ये कम से कम भी है, ये मैक्सिमम भी है। तो भाई दोनों केस में सिर्फ आपने 20 में से 20 का ही टारगेट करना है ताकि भाई आपके एक भी सवाल की गलती ना हो। और क्योंकि भाई math एक स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है तो यहाँ पे गलती करने की संभावना बनती भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक्यूरेसी भाई काफ़ी अच्छी आप बना सकते हो और इसको भाई आपका बेनिफिट डेफिनेटली मिलता ही है, क्योंकि कभी भी आपका जो न्यूमेरिकल वाला पार्ट होता है, जैसे कि रीजनिंग है, maths है, यहाँ पे भाई आप कोशिश करें कि आपके मार्क्स बिल्कुल भी ना कटें, ठीक है। क्योंकि जनरली आज के टाइम पे तो भाई यहाँ पे कंपटीशन लगभग जीरो के बराबर हो चुका है, मतलब कि बच्चे यहाँ पे कम्प्लीटली स्कोर करते हैं, ठीक है। यानी कि आपने यहाँ पे तो मार्क्स नहीं कटवाने अपने। तो चलिए हम प्रैक्टिस सेट की सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं, क्या कुछ है आज के सवालों में उनकी हम चर्चा करते हैं। तो फिलहाल अभी भाई एक चीज़ ये भी है कि आपके यूट्यूब पे फ्री क्लासेस चलाई जा रही है, जिसमें कि आप टॉपिक वाइज अपने सारे कंटेंट को कवर अप कर सकते हैं। तो जो भी बच्चे नए हैं उनके लिए भाई काफ़ी बेहतरीन चीज़ चलाई जा रही है, तो अपनी तैयारी को वो यहाँ से अच्छे से कवर अप कर सकते हैं। तो आज का पहला सवाल भाई आपके सामने है, क्या कुछ कहा गया है समझना ज़रा। इन्होंने कहा कि भाई दिए गए युग्म में से, इनमें से अगर हम बात करें कि कौन सा युग्म सह अभाज्य संख्या है, को प्राइम नंबर है, यानी कि ऐसा नंबर जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो, यानी कि वो किसी भी एक की टेबल में नहीं आते हो। जैसे कि अगर आप 9 और 63 को देख रहे हैं तो ये दोनों 3 की टेबल में आते हैं, या फिर कह लो कि 9 की टेबल में भी दूसरा नंबर आ रहा है, तो ये को प्राइम नहीं कहलाएंगे। 21 और 42 की बात करें तो 7 की टेबल में ये दोनों आते हैं, तो ये भी गलत है। इसकी बात करें तो भाई ये 3 की टेबल में भी आ रहा है, तो ये भी गलत है। 11 और 21, ये भाई दोनों के दोनों कैसे नंबर हैं, सह अभाज्य संख्या हैं। ये दोनों एक दूसरे के पहाड़े में नहीं आते, किसी भी और नंबर की कॉमन मल्टीपल में नहीं आते, किसी के टेबल में नहीं आते। तो जो आपका आंसर कहलाएगा वो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे कहलाएगा। क्या ये बात क्लियर है भाई सभी बच्चों का? हाँ जी पक्का। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखना क्या कहा गया। 12 महिलाएं और 16 पुरुष एक काम को 11 दिनों में कर सकते हैं। ठीक है जी, हम लिख लेते हैं। एक तरफ इसने कहा कि 12 महिलाएं हैं और प्लस 16 पुरुष हैं, यानी कि मैन, ये काम करते हैं कितने दिन में, 11 दिनों में। तो क्या मैं इसे कह सकता हूं कि ये हमारा टोटल वर्क है?
ये भाई नंबर ऑफ वर्कर हैं, ये डेज हैं, तो मैं कह सकता हूँ कि ये मेरा टोटल वर्क आ जाएगा। ठीक है सर, बिल्कुल कह सकते हैं। इन्होंने क्या कहा, अगर प्रत्येक महिला उस कार्य को करने के लिए एक पुरुष द्वारा लिए गए समय का दुगना टाइम लेती है, यानी कि एक औरत को डबल टाइम लगता है उस काम को करने के लिए। यानी कि अगर हम बात देखें तो यहाँ पे अगर औरत है और यहाँ पे आदमी है, तो अगर मैं टाइमिंग की बात करूँ तो औरत को डबल टाइम लगता है आदमी के मुकाबले। तो एफिशिएंसी में क्या कनेक्शन होगा, तो आप कहेंगे रिवर्स कर दो, यानी कि एक औरत की जो रफ्तार है काम करने की वो एक है, आदमी की रफ्तार दो है। ये आप कह सकते हैं बड़े आराम से। अगर मैं ये दोनों एफिशिएंसी इनमें पुट कर दूं, क्या मैं इनमें पुट कर दूं तो मुझे टोटल वर्क मिल जाएगा। एम की वैल्यू दो और डब्ल्यू की वैल्यू सॉरी बारह महिलाएं। तो भाई आप कह सकते हैं कि एक औरत की स्पीड एक है और आदमी की स्पीड यहाँ पे दो है। ठीक है जी, अब सोल्व करते हैं तो बारह की एक, एक करते हैं तो ये बारह, ये सोलह दूनी बत्तीस, मल्टीप्लाई ग्यारह, तो ये बत्तीस और ये बारह कितना हो जाएगा फोर्टी फोर, मल्टीप्लाई इलेवन। ये आपका टोटल वर्क आ गया। ये काम मुझे किससे करवाना है, तो सोलह पुरुष से करवाना है, तो डिवाइड बाई सोलह पुरुष, एक आदमी की जो रफ्तार है वो काम करने की दो है, तो यानी कि डेली बत्तीस काम होगा। चार की टेबल से हमने कट किया, ये गया ऊपर कितना आ गया, तो आप कहेंगे एक सौ इक्कीस और नीचे कितना आ गया आठ, एक सौ इक्कीस बटे आठ। काफ़ी प्यारा सा क्वेश्चन था टाइम एंड वर्क का, उम्मीद है समझ आ गया होगा सभी बच्चों को। और बस इसी प्रकार से भाई अपनी तैयारी में जुटे रहें और सवालों को करते रहें। ये सवाल भाई आप कर रहे हो, इन्हीं से भाई आपने सिलेक्शन की राह पे पहुंचना है। ठीक है, यानी कि जिस बच्चे को लगता है कि उसको कुछ math में कमियां हैं तो भाई उस पर काम करें, क्योंकि बिना कमी दूर किए तो भाई आप सिलेक्शन तक तो नहीं पहुंच सकते। ये तो भाई आपने करना पड़ेगा। आपको अच्छा लगता है या नहीं लगता ये तो मैटर ही नहीं करता। एक संख्या को दो सौ से घटा के डेढ़ सौ कर दिया गया है तो कमी प्रतिशत ज्ञात करें। यानी कि अगर मान लीजिए मैं दो सौ से किसी संख्या को डेढ़ सौ कर देता हूं तो कितने की कमी आई है, तो आप देख पा रहे हैं पचास की कमी आई है कितने पे, दो सौ की। क्या ये भाई आपको लगता है इससे आसान सवाल धरती पे कहीं मिलेगा आपको? पच्चीस परसेंट। तो भाई सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। तो इस पे हम भाई ज़्यादा तो कुछ समझने का है नहीं, आगे बढ़ते हैं।
सवाल नंबर नेक्स्ट देखना भाई क्या है। तीस आदमी दस घंटे में पचास पेड़ काटते हैं, ठीक है। जब भी कभी ऐसी बात आए कि भाई ये आदमी थे, इन्होंने इतना काम किया इतने घंटे में, तो हम इस चीज़ सवालों को कैसे करेंगे समझना। हमने एक भाई टाइम एंड वर्क में एक फॉर्मूला होता है M D H divide by इनके द्वारा किया गया काम, इनको मैं M one D one H one मान लेता हूँ। सेम दूसरी तरफ एम टू डी टू और एच टू, इनके द्वारा किया गया काम कहाँ पे आएगा, नीचे। तो ये चीज़ें इनके रेशो में इक्वल होती हैं। अच्छा, अब इसका यूज़ कैसे करेंगे देखना। जो भी ये ग्रुप होगा वो जो काम करेंगे वो इनके नीचे लिखा जाएगा, और ये वाला ग्रुप जो भी काम करेगा वो इनके नीचे, ये आपस में दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है जी। अच्छा, इसका सर यूज़ कैसे करेंगे, तो यूज़ देखें भाई ज़रा कैसे करेंगे। तीस आदमी हैं, इन्होंने दस घंटे काम किया है, दिन तो इन्होंने बताया नहीं, तो मैं डे की वैल्यू कुछ यहाँ पे लूँगा नहीं। हाँ, लेकिन इन्होंने पचास पेड़ काटे हैं, वो इनका काम है, इसलिए वो आएगा डिवाइड में। तो एक तरफ तो मैंने ये लिखा, दूसरी तरफ क्या होगा, दस आदमी यह काम छोड़कर चले जाते हैं तो पंद्रह घंटे में कितने पेड़ काटे जाएंगे। यानी कि अगर दस आदमी काम पे नहीं आते हैं, ठीक है जी, यानी कि आदमी कितने रह जाते हैं, बीस। तो भाई ये पंद्रह घंटे अगर काम करेंगे तो कितने पेड़ काटे जाएंगे, यानी कि आपने डब्ल्यू टू की वैल्यू पता लगानी है। तो देखो भाई हमने सिंप्लीफाई किया, पंद्रह की टेबल से कट किया ये दो पे गया, जीरो से कट किया ये पाँच पे गया, दो से कट किया ये दस पे गया। क्रॉस मल्टीप्लाई अगर मैं कर दूं तो भाई कितने पेड़ कट जाएंगे, तो भाई कितने पेड़ कट रहे हैं, पचास, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है भाई, कोई डाउट तो नहीं आता? चलें आगे, पक्का? ओके जी, आगे बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट में देखते हैं भाई क्या कुछ कहा गया। धनराशि पी रुपए उधार ली गई और दो समान वार्षिक किस्तों में वापस भुगतान की गई, जिनमें से प्रत्येक की धनराशि रुपीस पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी है और ब्याज की दर पाँच परसेंट है। ब्याज का संयोजन वार्षिक रूप से किया जाता है, तो पी का मान क्या होगा? हाँ जी, ये आपने पता लगाना है। चलिए शुरू करते हैं, देखना क्या है। ये भाई आपसे ये कहा गया कि आपने पहली बात तो पी रुपए का लोन लिया, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया, और भाई जो आप इंस्टॉलमेंट दे रहे हो, दो इंस्टॉलमेंट पे आप अपना पैसा पे कर रहे हो। इंस्टॉलमेंट की वैल्यू जो है वो कितनी है, पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी, ब्याज की दर है पाँच परसेंट। तो बताओ आपका प्रिंसिपल कितना होगा, ये आपने पता लगाना है। ठीक है प्यारे बच्चों, देखो भाई पाँच परसेंट है, इसका मतलब मैं इसे लिख सकता हूँ बीस बटे में इक्कीस। ठीक है, यानी कि जो आपका पहले वाला इंस्टॉलमेंट जाएगी वो बीस से इक्कीस होके जाएगी और जो दूसरी जाएगी वो बीस का स्क्वायर और इक्कीस का स्क्वायर ये कहलाएगा। यानी कि आप कह सकते हैं चार सौ से चार सौ इकतालीस। ये आपका पहला इंस्टॉलमेंट, ये आपकी दूसरी इंस्टॉलमेंट। लेकिन हमें पता है कि इंस्टॉलमेंट तो बराबर होनी चाहिए, तो हमने क्या किया भाई, इसको भी 21 से मल्टीप्लाई किया, तो इधर भी 21 से मल्टीप्लाई होगी, यानी कि 420 हो जाएगा ये, और ये 441, 441। ठीक है भाई प्यारे बच्चों, अगर मैं देखूं तो प्रिंसिपल ये प्लस ये यानी कि 820 है, और ये मेरा यहाँ पे क्या इंस्टॉलमेंट है 441, या फिर ये भी कह सकते हो 441। अब इन्होंने क्या कहा, पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी, ये अपने आप में कितने के बराबर होगा देखें ज़रा, यानी कि आप कह सकते हो 441 जो है वो पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी के बराबर है, तो एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिवाइड बाई 441। हमें निकालनी भाई 820 की वैल्यू, यानी कि मल्टीप्लाई बाई 820, ये आपने करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। 21 के टेबल से मैंने कट किया, ये गया, 21 के टेबल से कट करते हैं, ये 21 बच गया कितना हासिल आपका 14। ठीक है, और दो आगे लिया तो 142। अब कट करते हैं तो भाई ये 21 छिक्का 126। अब 126 आप माइनस करेंगे तो भाई कितना रह गया 16, इक्कीस अट्ठे एक सौ अड़सठ। फिर 21 से कट किया कितने पे जाएगा, इक्कीस अट्ठे एक सौ अड़सठ यानी कि 80 पे। मल्टीप्लाई करते हैं, आठ दूनी सोलह, आठ अट्ठे चौंसठ और एक पैंसठ, और ये दो जीरो, यानी कि पैंसठ हज़ार छः सौ। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। तो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है इंस्टॉलमेंट का, अक्सर भाई ये हर एग्जाम में, चाहे वो सीजीएल है, एमटीएस है, सीएचएसएल है, अक्सर ये सवाल देखा जाता है। तो ये जीडी में भी आया हुआ है। ये प्यारे बच्चों समझ आ गया होगा उम्मीद करता हूँ। आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया, निश्चित धनराशि दो वर्षों के लिए 10% वार्षिक दर से चक्रवृद्धि के आधार पर गणना की जाती है। और आपने ये इसने कहा कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर है चार सौ तो बताओ निवेश की गई धनराशि क्या है, ये आपने पता लगाना है। आपको एक बात पता है, अगर डिफरेंस निकालना हो तो डी का फॉर्मूला दो वर्षों का क्या होता है, P R square divide by hundred square. ये डिफरेंस होता है, दो वर्षों का डिफरेंस कहलाता है, ठीक है। अब इन्होंने क्या कहा, डी की वैल्यू है चार सौ चौंसठ बराबर है, पी हमें नहीं पता लेकिन आर पता है, तो ये आर कितना हो जाएगा सौ, और नीचे दो बार हंड्रेड है, ये इसे कैंसिल, सौ से मल्टीप्लाई चार सौ चौंसठ, ये पी का मान, यानी कि बी, ये भाई आप कहाँ कह रहा है ए बी सी डी आगे हो रखा है, तो भाई ये ध्यान रखना चार चौंसठ, छियालीस हज़ार चार सौ रुपये, ये भाई आपका सही जवाब होगा। क्या प्यारे बच्चों क्लियर है सभी को, कोई परेशानी तो नहीं? चलें आगे, देखना भाई आगे बढ़ते हैं। क्या कहा गया, एक वस्तु का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से 25% अधिक है, ठीक है। इसने कहा कि सौ रुपये की अगर कोई चीज़ है तो आपने उस पे एमआरपी कितना सेट किया हुआ है, तो भाई आपने एक सौ पच्चीस रुपये उस पे टैग लगा रखा है। आप चाहते हो दस परसेंट का लाभ कमाना, दस परसेंट का ही प्रॉफिट कमाना चाहते हो, मतलब ये तो कंफर्म है कि मैं अपना एसपी जो है वो इस सीपी पे दस परसेंट कमा के बेच दूंगा। तो कितने में बेचना चाहता हूँ, एक सौ दस में। आप मुझे ये बताओ कि भाई कितने परसेंट की छूट दोगे, एमआरपी ये है और सेलिंग प्राइस ये है, कितने रुपए की छूट हम दे रहे हैं यहाँ पे, पंद्रह रुपए की। तो आप मुझे ज़रा ये बताएं कि भाई ये कितने प्रतिशत के बराबर है, तो देखें ज़रा, पंद्रह बटे एक सौ पच्चीस, पच्चीस के पहाड़े से कट किया यानी कि बारह परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आती है? चलें आगे भाई, आगे बढ़ते हैं। क्या कहा गया, तीन महीने में बच्चे का भार 3.2 केजी से बढ़ के 6 किलो हो जाता है, तो बताना वृद्धि कितनी हुई है। 3.2 से बढ़ के 6 किलो हो गया, कितने का इजाफा आपको दिख रहा है, तो क्या आप कह सकते हैं 2.8 का इंक्रीमेंट हो रहा है। और भाई ओरिजिनल स्टार्टिंग में कितना था, 3.2, परसेंटेज निकालते हैं तो डेसिमल से डेसिमल, चार से ये कट किया सात पे, ये गया आठ पे, ठीक है जी। अब बताओ भाई ज़रा कितना होगा, तो सात सौ बटे आठ है, अगर हम आठ से भाग करते हैं तो कितना होगा, तो आठ पे जाएगा, कितना रह जाएगा, चौंसठ के बाद छः रह गया, आठ से ते छप्पन, आठ पंजे चालीस, यानी कि एट्टी सेवन पॉइंट फाइव, ये आपका आंसर। उम्मीद करता हूँ भाई समझ आ रहा होगा सभी प्यारे बच्चों को।
ऐसा तो नहीं भाई बहुत मुश्किल लग रहा हो, आप देख पा रहे हैं कि कोई ज़्यादा टफ वाली सिचुएशन नहीं है। यानी कि जिस बच्चे ने एवरेजली अपनी पढ़ाई की हुई है कंसिस्टेंटली, ध्यान रखना कंसिस्टेंसी भाई आपके एग्ज़ाम में बहुत मैटर करती है। ऐसा नहीं कि आप किसी दिन दस घंटे पढ़ रहे हैं, किसी दिन दो घंटे पढ़ रहे हैं, तो ध्यान रखना आप एवरेजली जो एक बच्चा पाँच घंटे भी डेली पढ़ रहा है वो डेफिनेटली आपसे भी आगे होगा। कंसिस्टेंसी भाई क्या है कि आपको चीज़ों को भूलने नहीं देते, यानी कि आप हमेशा एक रेगुलरिटी में, एक टच में आगे चलते रहेंगे तो आप चीज़ों को अटैच करके जोड़ते हुए पढ़ते हुए चलेंगे तो वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बेनिफिशियल है। सी आई भाई यही वाली चीज़ है, ठीक है। सी आई भाई हमेशा एक अद्भुत रिजल्ट देती है, क्योंकि अगर आप डेली थोड़ा थोड़ा सा परसेंटेज बढ़ा रहे हो तो आपको भाई कुछ टाइम बाद बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड सा दिखेगा कि भाई इतना बदलाव आ गया। तो सी आई वाला भाई प्रोसेस अपना लो अपने जीवन में, आप भाई कभी मार नहीं खाएंगे, ठीक है। आप कभी कभार थोड़ा पढ़ लेते हैं, कभी ज़्यादा पढ़ते हैं, तो वो भाई ना के बराबर ही समझो उसे, ठीक है। उसका कोई रिज़ल्ट खास आने वाला नहीं है, बाकी भाई किस्मत चल जाए तो कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। बाकी हम एक सामान्य तौर से बात करें तो कंसिस्टेंसी भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। एक स्टोर में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ की एमआरपी वाली वस्तु छूट के बाद सत्ताईस हज़ार छः सौ पैंतालीस की उपलब्ध है। बताना भाई आपको कितने प्रतिशत की छूट मिली है। अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ की कोई चीज़ थी, ये भाई आपको सत्ताईस हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये की मिल रही है। तो अगर हम इसमें माइनस करते हैं तो क्या आएगा भाई, माइनस किया हमने तो ये पाँच, नौ में से चार गया, अगेन पाँच, और ये भाई चौदह में से छः गया आठ, यानी कि आठ सौ पचपन रुपये हमें यहाँ पे डिस्काउंट के मिल रहे हैं। कितने पे, अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ। तो जीरो से ये जीरो कैंसिल। अब ये भाई कितने गुना है, तो मैं तो देख रहा हूँ कि भाई नीचे वाले को अगर मैं चार से कट करता हूँ तो जीरो आएगा, तीन से करके देखता हूँ मैं, तो मैंने तीन से देखा कट करके तो तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, एक पच्चीस, तीन दूनी छः और दो आठ, बस ये तीन परसेंट पे प्रॉपर कट रहा है, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा। इतनी बात समझ में आ गई। चलो कुछ खास था नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो इनका आपसे पूछा गया है महत्तम समापवर्तक क्या होगा, ये पता लगाना है। तो अगर मान लीजिए अगर ये फ्रैक्शन में है, मैं इसको लिख देता हूँ दोबारा से, चार बटे पाँच, आठ बटे पंद्रह और दो बटे पैंतीस। अगर ऐसा कुछ दिया हुआ है और आपसे पूछा जा रहा है महत्तम समापवर्तक क्या होगा, तो समझे ऊपर वालों का आपने लेना होता है एच सी एफ। चार आठ दो का जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, दो।
नीचे वालों का लेना होता है अपने एलसीएम, तो पाँच, पंद्रह और पैंतीस। भाई एलसीएम लेना मैं आपको बता दूं, पाँच, पंद्रह, पैंतीस का अगर आप एलसीएम ले रहे हैं तो हमने क्या करना है, बड़े वाले नंबर को ब्रेक कर लो। बड़े वाले नंबर को ब्रेक करेंगे तो लिखा जाएगा सात गुणा पाँच, छोटे वाले उससे छोटे पे आ जाओ तीन गुणा पाँच, पाँच तो पहले ही लिखा जा चुका है तो कोई आवश्यकता नहीं, तीन आपने और लिखना होगा। इस पाँच को देखिए तो पहले ही लिखा जा चुका है, बस आपने कुछ और नहीं करना, इनकी मल्टीप्लाई। तो हमने देखा सात पंजे पैंतीस दिया एक सौ पाँच, यानी कि दो बटे में एक सौ पाँच, ये भाई आपका सही जवाब आ जाएगा। बोलो प्यारे बच्चों, कोई परेशानी, कोई दुविधा, समझ पा रहे हो इन चीज़ों को? ओके जी, आगे बढ़ते हैं। क्या कहा गया, सुमन 40 किलो गेहूं साढ़े बारह के भाव से, 30 किलो गेहूं 14 के भाव से खरीदती है। कुल मिला के 5% का लाभ प्राप्त करने के लिए भाई किस भाव से बेचेगी? आप सबसे पहले ये पता लगाओ कि सुमन ने जो खरीदा है वो किस भाव पे खरीदा होगा। तो सबसे पहली चीज़ आपकी यही है कि आपने वो किस भाव पे खरीदा है। हमने देखा कि चालीस रुपये चालीस किलो साढ़े बारह के भाव से, ठीक है भाई। अब यहाँ पे कितने रुपए खर्च हो गए होंगे ये बताओ। तो चालीस की पहले मैं कर लेता हूँ भाई बारह से, तो बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी तो ये हो गए, और इसकी गुणा इससे करी मैंने बीस, यानी कि कुल मिला के पाँच सौ रुपये यहाँ पे खर्च हो गए होंगे। ठीक है भाई, आगे क्या कहा गया, तीस किलो बाद में खरीदे किस भाव से, तो भाई चौदह के भाव से, तो चार सौ बीस यहाँ खर्च हो गए। कुल मिला के नौ सौ बीस रुपये खर्च हुए हैं। ठीक है, नौ सौ बीस रुपये खर्च हुए हैं कितने किलो में, तो सत्तर किलो में, डिवाइड बाई सेवेंटी, ये एक किलो का भाव आ गया। ये बात क्लियर है, एक किलो का भाव आ गया। अब आप इसे बेचना चाहते हो पाँच परसेंट के फ़ायदे में, यानी कि ये वाली चीज़ अगर आप पाँच परसेंट के फ़ायदे में बेचना चाहते हो, क्या मैं ये कह दूँ इक्कीस बटे बीस, क्योंकि पाँच परसेंट का मतलब क्या हुआ, तो एक बटा बीस। अब बीस पे एक का फ़ायदा कमाओगे तो इक्कीस बटे बीस में बेचोगे, इससे ये कट गया। अगर हम इसे कट करते हैं तो भाई सात के टेबल से ये तीन पे गया, दो से कट करते हैं तो ये छियालीस पे गया। अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो तीन से एक अठारह, तीन चौक बारह और एक तेरह, तेरह दशमलव आठ, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। एक बेलनाकार टैंक की क्षमता पाँच हज़ार छः सौ बत्तीस है।
यदि इसके आधार का व्यास बेलनाकार टैंक की जो क्षमता है, यानी कि वॉल्यूम की बात करें, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है जी, ये इसकी क्षमता है, कितने के बराबर है, 5632 के, ये इसने इंफॉर्मेशन दे दी। फिर क्या कहा गया, एक तो रेडियस गिवन है, कितना है वो, 4 माना जाएगा क्योंकि व्यास 8 है तो रेडियस 4 होगा। इसकी भाई आपने गहराई यानी कि हाइट पता लगानी है, तो इस फॉर्मूले को हम आगे बढ़ाते हैं। बाईस बटे सात, रेडियस है 4, पुट कर दो, एच हमें नहीं पता, ठीक है जी। अब सॉल्व करें तो ये कितने से जा रहा है, मान लीजिए हम 11 के टेबल से कट करते हैं, 11 पंजे पचपन, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस। और देखें तो भाई ये 4 की टेबल से अगर हम कट करते हैं तो ये जाएगा चार एकम चार, एक रह गया, चार दूनी आठ, चार अठे बत्तीस। उसके बाद 4 से और कट करते हैं, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, और 2 से कट किया तो ये 16 पे, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो सोलह सत्ते एक सौ बारह मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ भाई अच्छे समझ में आ रहा होगा सभी प्यारे बच्चों को। हाँ जी सर, बहुत अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया, 5 अंकों की एक संख्या है 3 2 0 5 4, ये भाई एक संख्या दी गई आपको और ये 11 से विभाज्य डिविजिबल है। यदि अंकों को हमने आरोही क्रम में, बढ़ते हुए क्रम में इसको दोबारा अरेंज किया तो बनने वाली नई संख्या किससे विभाज्य होगी। चलो अरेंज करते हैं। सबसे पहले किसका नंबर 0 का, फिर किसका नंबर 2 का, फिर 3 का, फिर 4 और 5। ये वो संख्याएं हैं जो अरेंज करने के बाद बनेगी। सवाल ने जैसा कहा मैंने कर दिया। अब बताओ ये किससे डिविजिबल है। मैं तो साफ-साफ ये देख पा रहा हूँ कि इसके पीछे 5 है, तो कंफर्म है कि ये 5 से डिविजिबल होगी होगी। बस ये बताना था, ठीक है। बस भाई कमेंट करते रहो और भाई शेयर करते रहो वीडियो को। फाइंड द फोर्थ प्रोपोर्शनल, भाई इस संख्या में आपने पता लगाना है कि इसका चतुर्थ अनुपात क्या होगा। अगर आपसे कहा जाए कि मैं आपको 3 संख्याएं दे दूं और पूछ लूं कि चौथी संख्या क्या होगी, तो भाई चौथी संख्या निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि 48 और 90 की मल्टीप्लाई कर दो, डिवाइड में रख दो 36 और कर दो इसे सिंप्लीफाई। 12 की टेबल से कट किया मैंने इनको और 3 की टेबल से ये, तो चार तीन एक सौ बीस हो जाएगा। तो ये भाई आपका सी ऑप्शन करेक्ट है।
क्या ये बात समझ पा रहे हो भाई प्यारे बच्चों? कोई परेशानी तो नहीं आ रही? ठीक से चल रहे हैं? ओके जी, आगे बढ़ते जाओ। क्या कहा गया, आगे चलते हैं। नौ संख्याओं का औसत है पंद्रह, पहली पांच संख्याओं का औसत है तेरह। देखो भाई जरा, नौ संख्याएं हैं जिनकी एवरेज कितनी है, तो इन्होंने कहा पंद्रह है। इसमें से कह रहा पहली पांच संख्याओं की एवरेज की बात करूं तो वो तेरह है, बाद की पांच संख्याओं की एवरेज की बात करूं तो वो सत्रह है। बताओ कि पांचवी संख्या क्या होगी। आप खुद से एक बात समझें, टोटल नौ है, लेकिन जब मैं इन्हें अलग अलग देख रहा हूं तो पाँच ये पाँच ये दस होगी। इसका मतलब ऐसा नहीं कि दस संख्या है, है तो ये भाई नौ ही, लेकिन एक संख्या को मैंने दो बार गिना है। आपने वो नंबर ढूंढ के लाना है क्या रहा होगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीका बता रहा हूँ भाई, समझना ज़रा ध्यान से। बहुत ही प्यारा सा तरीका आपको मैं बताऊंगा। एवरेज कितना है आपका पुराना, पंद्रह, लिख लो ज़रा पंद्रह, ठीक है। उसके बाद देखना ये भाई एवरेज पंद्रह है, लेकिन इसकी बात करूं तो ये तेरह है, कितना कम है तो आप कहेंगे दो कम है, तो मैंने माइनस का टू लिख दिया, ठीक है। ये एवरेजली पंद्रह है, लेकिन इसकी बात करूं तो कितना है, सत्रह, कितना ज़्यादा है तो आप कहेंगे भाई ये तो दो ज़्यादा है, तो प्लस का दो। अब ये जो भी वैल्यू आएगी इसकी मल्टीप्लाई आपने ये पाँच पाँच है तो पाँच से ही कर दो और इसमें जोड़ देना होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट क्या हुआ कि ये तो कट गए, यानी कि फाइनली बचा क्या सबको सोल्व करके पंद्रह, यानी कि आपका जो आंसर होगा वो पंद्रह हो जाएगा, ठीक है जी। ये काम आपने करना था। कोई परेशानी, कोई दुविधा? What is the average of first six even number? प्रथम छह संख्याओं का औसत क्या होगा? अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई अगर आप पहला औसत नंबर लिखते हो वो दो है, अगला चार है, लेकिन अगर मैं लिखता रहूंगा तो काफ़ी वक्त लगेगा। आप बस ये बता दो छठा औसत नंबर क्या होगा, तो दो छिक बारह, यानी कि जो छठा औसत नंबर होगा वो सम संख्या होगी वो बारह होगी। तो दो, अगर ये मैं उससे पूछता कि बताना भाई दसवां क्या दस तक जाऊंगा तो क्या लिखूंगा, तो दो गुना दस करके मैं यहाँ बीस लिख देता कि बीस तक मुझे जाना है। अब इनकी एवरेज निकालनी है, तो यहाँ पे भाई मैं आपको एक एवरेज निकालने का ब्रह्मास्त्र बता रहा हूँ। जब भी कभी गैप सेम हो, जैसे कि दो चार छः आठ गैप सेम है, दो का गैप है इन सभी में, तीन का गैप हो, पाँच का, कोई भी नंबर का गैप हो, इसका प्यारा तरीका होता है पहला नंबर और आखिरी नंबर और इसका हाफ, यानी कि डिवाइड बाई दो।
दो जमा बारह डिवाइड बाई दो, यानी कि बारह और दो चौदह, चौदह का आधा सात, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? मुझे नहीं लग रहा भाई किसी भी बच्चे को दिक्कत आ रही होगी। बहुत प्यार से सॉल्यूशन हो रहे हैं और बस आप भी बस ऐसे ही स्मूथली करते जाओ, ठीक है। हो सकता है किसी को भाई पहली बार दूसरी बार भी दिक्कत आए, बट आपने भाई हार नहीं मानना। भाई जो मैदान छोड़ के भाग गया उसकी तो जीत भाई कुछ नहीं है, और जो टिका रहा भाई संभावना भी उसी की होती है। तो बस आप टिके रहें तो एक संभावना ज़रूर बनी रहेगी और आपकी मेहनत भाई उसे सुनिश्चित कर देती है कि आपकी जो मेहनत है वो कितनी है, उसके हिसाब से ही आप अपनी जीत को भी सुनिश्चित कर सकते हो, ठीक है। साठ लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात है दो तीन, ठीक है। तो इसने कहा मिल्क और वाटर की जो रेशो है वो है दो रेशो तीन, साठ लीटर का ये कंटेनर है। अब दूध और पानी का अनुपात हमें एक रेशो दो बनाना है। हम चाहते हैं ये रेशो दो तीन की बजाय एक दो हो जाए, तो पानी कितना मिलाना चाहिए मुझे, ये आपने पता लगाना है। मैं कलर चेंज कर लूँ, हाँ सर करो। देखो भाई जरा जरा इनको डिवाइड करना टू रेशो थ्री में साठ लीटर को, तो हमने देखा साठ को अगर मैं दो रेशो तीन में बांटता हूँ तो क्या आएगा, इनका टोटल पाँच है, पाँच से भाग करूँगा तो ये जाएगा बारह पे, बारह से इसकी मल्टीप्लाई चौबीस, बारह से इसकी मल्टीप्लाई छत्तीस, ठीक है। अभी क्योंकि इसने पानी मिलाने के लिए कहा था तो दूध तो भाई यहाँ भी बराबर ही होगा, यानी कि चौबीस भी यहाँ होगा। अब एक की वैल्यू चौबीस है तो दो की वैल्यू क्या होगी, अड़तालीस। पहले पानी छत्तीस हुआ करता था, अब पानी अड़तालीस है। कितना बदलाव आ रहा है छत्तीस से अड़तालीस, यानी कि आप कह सकते हो यहाँ पे कुछ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। क्या इतनी बात समझ में आई प्यारे बच्चों, क्लियर है? चले आगे। <clears throat> क्या कहा गया, एक व्यक्ति ग्यारह घंटे में धारा की दिशा में अट्ठासी किलोमीटर जाता है, ठीक है भाई, यानी कि धारा की दिशा में जाने का मतलब है डाउन स्ट्रीम बोलते हैं हम उसे। अट्ठासी किलोमीटर जा रहा है वो भी ग्यारह घंटे में। क्या आप कह सकते हो डाउन की जो स्पीड है वो आठ किलोमीटर पर आवर है?
और 12 घंटे में धारा के विपरीत जा रहा है, यानी कि उसको हम अप बोलते हैं। कितने जा रहा है? बहत्तर किलोमीटर, वो भी 12 घंटे में। 6 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार है। अब आपने बताना है धारा की चाल क्या होगी। ठीक है भाई, ये धारा लिखा है, धारा तो नहीं है ये, ये है धारा, ये धारा की चाल पता लगानी। आप जानते हो अगर आपको डाउन और अप दे रखा और आपसे मैं पूछ लूँ कि भाई बोट की स्पीड क्या होगी, जिसको हम एक्स एज्यूम करके चलते हैं, और अगर आपसे मैं पूछ लूँ करंट यानी कि धारा की चाल क्या होगी, जिसको हम वाई बोलते हैं, आपको फिलहाल वाई निकालना है, तो इनको घटा लो, आठ और छः का अंतर क्या होगा और डिवाइड बाई दो कर दो, क्या आ जाएगा एक। अगर इसकी जगह बोट की बात करता हूँ तो मैं इनको जोड़ देता, यानी कि चौदह बटे दो करता सात, पर फिलहाल मेरा आंसर ये होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा अच्छे से, कोई परेशानी नहीं हुई होगी। ठीक है जी। <clears throat> अगला सवाल देखें क्या है। शशि एक पुराना रेफ्रिजरेटर बारह हज़ार रुपये में खरीदता है, मरम्मत पे हज़ार खर्च करता है। रुको भाई मैं लिख लूँ पहले। सीपी जानते हो कितना होगा? बारह हज़ार में खरीदा प्लस हज़ार रुपये उसकी रिपेयरिंग पे, कुल मिला के तेरह हज़ार रुपये सीपी कहलाएगा। बेचा कितने का? तो आप कहेंगे भाई पंद्रह हज़ार का बेचा है। प्रॉफिट कितने का हो रहा है? तो आप कहेंगे दो हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है। पर मुझे तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है, तो दो हज़ार डिवाइड बाई तेरह हज़ार मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो आपने उसका लाभ प्रतिशत पता लगाना है। तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गई, दो सौ बटे में तेरह। अब दो सौ बटे में तेरह आपने पता लगाना है कि भाई कैसे निकालेंगे ये समझें। अब भाग कर लो, सबसे आसान तरीका तो यही है। तो अगर हम देखें तो कितने पे जा रहा है, तेरह एक कम तेरह, सात रह गया, तेरह पंजे पैंसठ और पाँच आपका रिमाइंडर, जिसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। ये भाई आपका आंसर यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है भाई प्यारे बच्चों, तो आज की वीडियो में भाई इतना कुछ था। उम्मीद है भाई काफ़ी यूज़फुल रहा होगा आप सभी के लिए, और आपको अच्छी लग रही है वीडियो, आपको फ़ायदेमंद लग रही है, आपके एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं हेल्प कर रही है, तो भाई इसे ज़रूर शेयर किया करो, लाइक किया करो, और जो भी आपके विचार हैं भाई वो कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हो आप। और बाकी हमारी तरफ से भाई शुभकामनाएं हैं आप सभी के लिए हमेशा ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ जल्दी, ठीक है। तो तब तक अपनी तैयारी को अच्छा बेहतर बनाए रखें। मिलते हैं, थैंक यू वेरी मच।